नमस्ते दोस्तों, आज जानेंगे कि artificial eye को कैसे खोले और कैसे पहने आम तोर पे हम लोग patient को बोलते कि lower lid को कान के तरफ से हलका सा प्रेस करिए प्रेस करने से ये आँख अपने आप बहार आ जाती है ये अंदर की socket आप देख पा रहे हैं, इसमें कोई artificial eye अभी नहीं लगी वी है अब patient को हम explain करेंगी किसो कैसे पहनना है तो सबसे पहले patient को बोलते हैं कि उपर का lid को उगली से उपर उठाएं जब उपर का lid को patient उठाता है, तब धीरे धीरे इस आँख को अंदर की तरफ slide किया जाता है जब ये आँख काफी अंदर तक चली जाती है, तब उपर का lid छोड़ कर हम लोग patient को बोलते हैं कि अब आप lower lid को कान की तरफ से हलका सा नीचे करेंगे तो जब ये नीचे करते हैं हलका सा, तो देखिए ये आँख अंदर की तरफ घुश जाती है, ठीक है? आपको बाद में इतनी बार उसको प्रेस करने की जरुवत नहीं पड़ती है, अब आप आँख बंद करेंगे और खोलेंगे, तो आप देखेंगे आपकी आँख सेट हो गई है तो बहुत सिंपल तरीके से आँख को पहना या खोला जा सकता है, ये एक बार और निकाला इनोंने हलका सा प्रेस करने से आँख बाहर आ जाती है और बहुत कमफर्टेबल रूप से पेशेंट इसको वापस पहन सकता है अब साइट से अगर आप देखेंगे, तो आँख बिल्कुल नाचुरल दिखती है, मुवमेंट रहता है, किसी को पता नहीं चलता कि आर्टिफिशल है तो अगर आपकी ऐसी कोई समश्या है आटिफिशल आई से रिलेटेड तो आप देख सकते हैं, इसी स्क्रीन पर आपको हमारा नमबर दिखाई देता है तो इसी नमबर पर आप कॉल कर सकते हैं, आप अपना अपॉइन्मेंट बुक कर सकते हैं और आपके आर्टिफिशल आई से रिलेटेड अगर कोई समश्या है तो इसका निदान भी पास सकते हैं नमबर दिया हुआ है आपके स्क्रीन पर नमश्कार